होगा।
आप बात कर रहे थे यहाँ पर जतिन जी संतान सुख के बारे में, आपने दो एक ग्रहों के बारे में बताया हमें कि कौन कौन से कॉम्बिनेशन ऐसे हैं, मैं आपसे जानना चाहूँगी जिनकी वजह से स्पेशली प्रॉब्लम आती है।
जी। हम्म।
जो आपने गुरु की बात करी वो स्ट्रांग होना चाहिए, ये तो आपने बता दिया, लेकिन कॉम्बिनेशंस भी आपसे जानना चाहूँगी।
जी। जी जी। इसमें बताता हूँ वास्तव में क्या होता है, सूर्य शुक्र की कहीं ना कहीं अगर युति होती है तो आप देखेंगे कि तब भी संतान के लिए समस्या आती है। इसलिए मैंने एक सिंपल उपाय बताया, यानी गुड़ की मीठी रोटियाँ तंदूर में लगवा करके आप डालेंगे कुत्तों को तो भी संतान सुख प्राप्त हो जाता है। उसमें सूर्य शुक्र, क्योंकि शुक्र को हमेशा सूर्य ही जलाता है और शुक्र शुक्राणु भी होते हैं, यानी फर्टिलिटी, फर्टाइल, उपजाऊ भूमि, सब कुछ शुक्र ही होता है। तो शुक्र को आप हमेशा और साथ में अच्छा करेंगे तो बढ़िया होगा। सूर्य शुक्र की युति अच्छी नहीं होती, शनि चंद्रमा की अगर कहीं ना कहीं युति बन जाए तो भी कहीं ना कहीं नीच का केतु बना देता है और वो दिक्कत ही देता है। तो ऐसे में क्या होता है कि शनि चंद्रमा अगर खराब हो गया आपका, यानी क्योंकि शनि और चंद्रमा जब साथ में होंगे तो चंद्रमा ही पीड़ित होगा, क्योंकि चंद्रमा एक बहुत ही कमजोर ग्रह है। तो ऐसे में आप शनि को दूर करें, चंद्रमा को बलवान करें। यानी इसके लिए चंद्रमा को बलवान करने के लिए जैसा मैं सिंपल उपाय हमेशा बताता हूं, नहाने के पानी में बिल्कुल थोड़ा थोड़ा, वेस्ट करने को नहीं बोलता जी दूध, ऐसा नहीं कि आप भर भर के उसमें दूध डालें, ऐसा नहीं। आधा चम्मच कच्चा दूध, आध-, आधा चम्मच आप गंगा जल मिला करके स्नान कीजिए, आप स्वयं देखेंगे आपके ऊपर चंद्रमा का प्रभाव बहुत उत्तम हो जाएगा। इसके अलावा कहीं ना कहीं चंद्रमा आपका ट्वेल्थ हाउस में बैठ जाता है तो वो भी राहु के प्रभाव में आ जाता है। तो ऐसे में क्या करना चाहिए, आप सिंपल उपाय बता रहा हूं आप सभी के लिए कि आप एक कांच का जार ले लीजिए जिसका ढक्कन भी कांच का हो, और बारिश जब आए तो बारिश का पानी उसके अंदर आप जमा कर लीजिए और उसको अपने कमरे में रखिए, तो आप देखेंगे कि चंद्रमा कहीं ना कहीं आपका मजबूत हो जाएगा। वो राहु के, अ, आजाद होता है, राहु से आजाद हो जाता है, यानी क्योंकि बादल जो होते हैं वो राहु होता है, छाया ग्रह हम इसको बोलते हैं। तो जो पानी बरसता है उसी को हम कैद करके रखें अपने पास, तो वो फ्री चंद्रमा होता है। तो कहीं ना कहीं आपका चंद्रमा अच्छा होता चला जाएगा और संतान सुख प्राप्त होगा। परंतु एक चीज बार बार बोलता हूं, मेडिकल एडवाइस को आप बिल्कुल मत छोड़िए।